सनी देब 11 फरवरी को साम 56 मिनिट पर कुम्ब रासी में अस्थ होने जा रहे हैं सनी के अस्थ होने से कुछ रासीयों को बिसे सलाब मिल सकता है तो वहीं कुछ रासीयों को थोड़ा समल कर रहने की जरूवत है जोतिस आचारे पंडिक पंकजपाटक के अनुशार सनी कुम्ब रासी में ही 26 मार्च को सोबा 5 बच के 20 मिनिट पर उदे हो जाएंगे सनी के अस्थ होने से कुछ रासीयों को सारे रेक मानसिक एवं आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है सनी के कुम्ब रासी में अस्थ होने से रासीयों को लाब तो हो गई इसके साथ ही रासीयों को समल कर रहने की जरूवत भी है इस साल सनी देर अपनी रासी परिवरतन नहीं कर रहे हैं वहें अपनी मूल तिरकोन रासी कुम्ब रासी में ही बराज मन रहेंगे लेकिन समय समय पर उनकी इस्तिती में बदलाब देखने को मिल सकता है जानिये सनी के अस्थ होने से किन रासियों की मुश्किलें बढ़ने वाली है किन रासियों के जादकों को सापधान रहना होगा कि जोतिस और पंचांग के अनुसार 11 फरवरी 2024 को सनी कुम्ब रासि में अस्थ होने जा रहा है यह सनी का रासि परिवर्तन नहीं है और वहां अपने मूल प्रकों कुम्ब रासि में ही रहेगा लेकिन उसका प्रभाव जो है वहां एक अलग प्रभाव शनी हमको दिखाएगा जो आस्थ की स्कित्वी में रहेगा कुछ रासियों के लिए यह लाबदाएक भी रहेगा कुछ रासियों को सावधानी की जरूवत है क्योंकि शनी के अस्त होने से कुछ रासियों को सारेरेक मानसिक आर्थिक कर्ष्ट हो सकता है और यहां जो समयावदी है बहुत लिमिटेड है तोड़े दुनों के लिए एस्टिपी है पर शनी जो है उदय होगा तो परतमान में शनी जो अस्त होगा मेश रासि ब्रशब रासि और कन्या रासि इन तीन रासि वालों के लिए थोड़ा समय कहना चाहिए मिश्रत रहेगा बहुत ज्यादा शोगफल देने वाला भी नहीं रहेगा मेश रासि के लिए ग्यारवे भाव में शनी अस्त होगा प्रशब रासि के लिए अस्त वे भाव में शनी अस्त होगा और कन्या रासि के लिए थेडवे भाव में यहाँ शनी जो है अस्त हो रहा है तो इनके केरियर पर इनके वेवस्ताई में इनके बिजनिस पर इन तीन दासी वालों के केरियर वेवस्ताई बिजनिस पर उसका पुड़ा सा दुट प्रभाव रहेगा और दामपत्य जीवन पर प्रभाव रहेगा बारीवारिक पर जैसे कन्या रासी वालों के बारीवारिक जीवन पर प्रभाव रहेगा, किसी परिजन के स्वास्तियादी में गिराबट दिख सकती है, प्रशब रासी वालों के बिवाहिक जीवन में कुछ समय के लिए ब्यवधान आ सकता है, इसी प्रिकार इन तीन रासी वालों को कुछी हमिश्रित फंग देने वाला रहेगा.